हेलो दोस्तों, आप सभी का Ssc gk gyan में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में संविधान के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न को देखेंगे जो Agragami ane wale exam के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होंगे। दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखिएगा। वीडियो के लास्ट में आप लोगों के लिए दो क्वेश्चन हैं जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आज आपका पहला प्रश्न है, Loksabha के अध्यक्ष को कौन चुनता है? इसका राइट आंसर बताइए दोस्तों। तो Loksabha के अध्यक्ष को Loksabha के सदस्य चुनते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा बी, Loksabha के सदस्य Loksabha के अध्यक्ष को चुनते हैं। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, Loksabha के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो Loksabha के प्रथम अध्यक्ष जी मावलंकर थे, जबकि वर्तमान में Loksabha के अध्यक्ष ओम बिरला हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अस्थायी Loksabha अध्यक्ष को कौन नियुक्त करता है? तो अस्थायी Loksabha के अध्यक्ष को राष्ट्रपति नियुक्त करता है, तो इसका राइट आंसर होगा ए। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, Loksabha का विघटन कौन कर सकता है? तो Loksabha का विघटन राष्ट्रपति करता है, इसका राइट आंसर होगा ए। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, Loksabha का कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। Loksabha के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष हो, होती है। चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राष्ट्रपति आंग्ल भारतीय समुदाय के कितने प्रतिनिधियों को Loksabha में मनोनीत करता है? दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ए, राष्ट्रपति दो आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधियों को Loksabha में मनोनीत करता है। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, Loksabha सॉरी राष्ट्रपति बारह आंग्ल भारतीय समुदाय के प्रतिनिधियों को राज्यसभा में नियुक्त करता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। Loksabha का समानता कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो Loksabha के सामान्य कार्यकाल पाँच वर्ष तक होता है। दोस्तों इसके अतिरिक्त याद रखिएगा, Loksabha का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, Loksabha चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्तियों की न्यूनतम आयु होनी चाहिए। तो Loksabha के चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्तियों की न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों, इसके अतिरिक्त आप याद रखिएगा कि राज्यसभा का चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक व्यक्तियों की आयु 30 वर्ष होनी चाहिए। तो राज्यसभा के लिए 30 वर्ष और Loksabha के लिए न्यूनतम आयु 25 वर्ष। इन दो प्रश्नों को आप याद रखिएगा क्योंकि ये एग्जाम में कई बार रिपीटेड हुए क्वेश्चन है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे? भारत में स्वतंत्रता के बाद प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में संपन्न कराए गए थे। इसका राइट आंसर सी है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि Loksabha की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो Loksabha की अधिकतम सदस्य संख्या पाँच सौ बावन होती है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों, वर्तमान में Loksabha की अधिकतम सदस्य संख्या कितनी है? तो 545 है, इसको भी याद रखिएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाते हैं? तो Loksabha के सदस्य को जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित किए जाते हैं, तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, Loksabha का नेता कौन होता है? तो Loksabha का नेता कौन होता है? तो इसका राइट आंसर होगा बी, प्रधानमंत्री Loksabha का नेता होते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कोई भी वित्तीय बिल प्रस्तावित हो सकता है। इसका राइट आंसर, कोई भी वित्तीय बिल केवल Loksabha में प्रस्तावित होता है। तो Loksabha में वित्तीय बिल प्रस्तावित होते हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वर्तमान में Loksabha अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में Loksabha अध्यक्ष ओम बिरला है। तो इसका राइट आंसर होगा डी। वर्तमान में Loksabha अध्यक्ष ओम बिरला है, जबकि प्रथम Loksabha अध्यक्ष जीवी मावलंकर थे। चलिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? अविश्वास प्रस्ताव Loksabha में लाया जाता है। दोस्तों, इसके अतिरिक्त याद रखिएगा कि धन विधेयक को केवल Loksabha में ही प्रस्तुत करते हैं।
चलिए अगला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है, आपातकाल के दौरान सांसद Loksabha का कार्यकाल एक बार में कितने समय के लिए बढ़ा सकती है? आपातकाल के दौरान सांसद Loksabha के कार्यकाल एक वर्ष के लिए बढ़ा सकती है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। तो अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, Loksabha में कोरम पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो Loksabha में कोरम पूरा करने के लिए कम से कम कुल सदस्य का एक बटे दसवां भाग की आवश्यकता पड़ती है। तो इसका राइट आंसर डी होगा। दोस्तों, ये जितने प्रश्न लिए गए हैं ये सब प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्न है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो अगला प्रश्न है, प्रथम Loksabha की पहली बैठक कब हुई थी? प्रथम Loksabha की पहली बैठक तेरह मई उन्नीस सौ बावन को हुई थी। तो इसका राइट आंसर बी होगा। दोस्तों चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें। तो आपका अगला प्रश्न है, प्रथम Loksabha अध्यक्ष कौन थे? प्रथम Loksabha अध्यक्ष जी वी मावलंकर थे। तो इसका राइट आंसर ए होगा। जी वी जी वी मावलंकर प्रथम Loksabha अध्यक्ष थे। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, मंत्रिपरिषद किसके प्रसाद प्रयत्न कार्य करती है? तो मंत्रिपरिषद Loksabha के प्रसाद प्रयत्न कार्य करती है। इसका राइट आंसर बी होगा। मंत्रिपरिषद Loksabha के प्रसाद प्रयत्न कार्य करती है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत में शून्यकाल कब शुरू की गई थी? तो भारत में शून्यकाल कब शुरू की गई थी? तो भारत में शून्यकाल उन्नीस सौ बासठ में शुरू की गई थी। इसका राइट आंसर ए होगा। उन्नीस सौ बासठ में शून्यकाल प्रारंभ की गई थी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति किसकी अनुशंसा पर Loksabha को भंग कर सकती है? भारत के राष्ट्रपति किसकी अनुशंसा पर Loksabha को भंग कर सकती है? तो भारत के राष्ट्रपति, सॉरी, हाँ, भारत के राष्ट्रपति चुनाव आयोग की अनुशंसा पर Loksabha को भंग कर सकती है। तो इसका राइट आंसर बी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन विधेयक सदन के किस सदन में पारित होती है? भारतीय संविधान के अनुसार संविधान संशोधन दोनों सदनों में पारित होती है, लेकिन अलग अलग सदन में होता है। तो इसका राइट आंसर डी होगा।
अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है, Loksabha में राज्यों किस आधार पर सीटें आवंटित होती है? Loksabha में राज्यों को भाषा के आधार पर सीटें आवंटित की जाती है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। भाषा के आधार पर Loksabha में सीटों को आवंटित की जाती है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, Loksabha सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देता है? तो Loksabha सदस्य अपना त्याग पत्र Loksabha अध्यक्ष को देता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए अगला प्रश्न, आपका अगला प्रश्न है, Loksabha की बैठक किस प्रकार समाप्त की जा सकती है? तो Loksabha की बैठक को हम विघटन द्वारा, सत्रवासन द्वारा, स्थगन द्वारा, इन तीनों के द्वारा हम, तो इसका राइट आंसर डी होगा। Loksabha की बैठक को किस प्रकार समाप्त की जा सकती है? तो विघटन द्वारा, सत्रवासन द्वारा, स्थगन द्वारा, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न है, किसे Loksabha का अभिरक्षक कहा जाता है? तो Loksabha अध्यक्ष को Loksabha का अभिरक्षक कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, Loksabha को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग किया जा सकता है, तो इसका राइट आंसर होगा सी। राष्ट्रपति द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर Loksabha को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व भी भंग कर सकता है, तो इसका राइट आंसर सी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है, Loksabha में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी है? तो Loksabha में मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास का प्रस्ताव लाने हेतु न्यूनतम सदस्य संख्या पचास होती है, तो इसका राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। तो अगला प्रश्न है, Loksabha का प्रावधान किस अनुच्छेद में है? तो Loksabha का प्रावधान अनुच्छेद इक्यासी में है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। अनुच्छेद इक्यासी में Loksabha का प्रावधान किया गया है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, Loksabha में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि चुने जाते हैं, तो इसका राइट आंसर होगा ए, प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा Loksabha में केंद्र शासित प्रदेशों के प्रतिनिधि को चुना जाता है, तो इसका राइट आंसर ए होगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। आपका अगला प्रश्न है, Loksabha की सामान्य अवधि बढ़ाई जा सकती है। Loksabha की सामान्य अवधि को कैसे बढ़ाई जा सकती है? तो इसका राइट आंसर होगा ए, Loksabha की सामान्य अवधि को संसद द्वारा पारित अधिनियम से बढ़ाई जा सकती है। दोस्तों, यहाँ पे आपके तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। यहाँ पे आपके तीस क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। इसके बाद दोस्तों आपके लिए दो क्वेश्चन है, जिसमें से पहला क्वेश्चन है, अविश्वास प्रस्ताव किस सदन में लाया जाता है? आपके आपसे आपके सामने चार ऑप्शन है, जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। दूसरा प्रश्न है, Loksabha का सामान्य कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? इसका भी आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना है। दोस्तों, वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thanks for watching.